Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं Mohammad Kaif Khan एंड आप सभी फाउंडिंग मेंबर्स का हमारे इस चैनल पे स्वागत है। My dear friends, जब से ओ कनेक्ट न्यू वर्जन हमारा पूरी तरह से लाइव हुआ है तो my dear friends, founding members on पेसियंस के बीच में एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है। और ये बात सच है कि जब से हमारा ओ कनेक्ट पूरी तरह से लाइव हुआ है, जो हमारा न्यू रिलीज है, जिसको हम एक्चुअल न्यू ओ कनेक्ट बोल रहे हैं, जिसको हम आज बिल्कुल आज उसको हम इस लेवल तक देख पा रहे हैं जहाँ पे पूरी तरह ओ कनेक्ट मार्केट में राज करने वाला है। तो my friends, हम सभी लोग जानते हैं ओ कनेक्ट जिस दिन लाइव हुआ उस दिन सभी फाउंडिंग मेंबर्स ने या फिर अपने अपने लेवल से मीटिंग उन्होंने कंडक्ट की। तो यहाँ पे सबसे बड़ी चीज़ है कि gursminder dhillon sir ने भी ये डेटा शेयर किया। हो सकता है नो डाउट कि उन्होंने उनको वो कंपनी की तरफ से ये डेटा मिला हो, तो उन्होंने एक पोस्ट के ज़रिए हम सभी लोगों को इन्फॉर्म किया, जो पोस्ट हम सभी लोग देख सकते हैं कि वहाँ पे लिखी हुई है कि total number of meeting held yesterday in new release of O connect. तो ओ कनेक्ट मीटिंग इन्फॉर्मेशन जो कि हमारी 14 तारीख को हमारा रिलीज हुआ था, और आप देख सकते हैं टोटल मीटिंग क्रिएट की गई है, वो की गई है 5812। ये एक बहुत बड़ा हमारे लिए बहुत बड़ी बात है कि 5812 लोगों ने मीटिंग को कहीं ना कहीं वहाँ पे क्रिएट किया। एंड जो टोटल मी-, टोटल मीटिंग हेल्ड, यानी कि जो टोटल मीटिंग चली कितनी, तो मीटिंग, अ, उन्होंने ओपन किया, मीटिंग तो क्रिएट हो गया 5812 लोगों ने, लेकिन मीटिंग की गई कितनी है, वो की गई है 4850 लोगों ने मीटिंग की। आप सभी लोग जानते हैं कि टोटल अटेंडीज अगर मैं आपकी बात करूं तो 40,000 से भी ज़्यादा अटेंडीज वहाँ पे ज्वाइन हुए। ये एक बहुत बड़ी बात है क्योंकि हम सभी लोग जान रहे थे कि न्यू ओ कनेक्ट आएगा तो वहाँ पे हम सब लोगों को टेस्टिंग वगैरह करनी पड़ेगी, कुछ ग्लिचेस ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला। और जब न्यू हमारा ओ कनेक्ट हमें देखने को मिला, या फिर आज आप ओ कनेक्ट में वेबिनार को आप क्रिएट करते हो, या फिर आप दो च-, दो तीन हज़ार लोगों को आप सेंड कर देते हो लिंक को, एंड then वहाँ पे आपके पार्टिसिपेंट आते हैं, तो यकीनन मेरा यह खुद का एक्सपीरियंस रहा है पिछले दो दिनों से न्यू ओ कनेक्ट पे कि वहाँ पे अभी तक मेरे को कोई भी ऐसी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली। हालांकि शुरुआत में जब 360 वेबिनार में काफ़ी सारे फाउंडिंग मेंबर्स को वहाँ पे एंटर करने में प्रॉब्लम हो रही थी, तो ये हमारे लिए थोड़ी सी थी, लेकिन उसके कुछ समय के बाद में जब नेटवर्क इशू हमारा सही हो गया, then हम सही से वहाँ पे एंटर कर पा रहे हैं। तो ये एक एक्चुअल ओ कनेक्ट हमारा है जिस पे पूरी तरह से मार्केटिंग होने वाली है। तो my friends, ये एक बहुत बड़ी बात है। तो ये एक्चुअल में हमारे gursminder dhillon sir की अपडेट रही। अभी हम बात करते हैं बैक ऑफिस की अपडेट्स के बारे में, जो कि हम सभी लोगों को काफ़ी ज़्यादा उत्साहित करती है। न्यू ओ कनेक्ट के कहीं ना कहीं लॉन्च होने के बाद हम सभी लोगों ने बैक ऑफिस की जो न्यू पॉपअप आया है उसको कहीं ना कहीं हमने ध्यान से नहीं सुना, ध्यान से या तो फिर हमने उसको देखा ही नहीं होगा। एक्चुअल में वहाँ पे क्या लिखा हुआ है, एक्चुअल में वहाँ पे लिखा हुआ है कि गुड न्यूज़ कुछ दिनों के अंदर आने वाली है। मतलब जो एक्चुअल गुड न्यूज़ है, कुछ अनाउंसमेंट, कुछ बहुत बड़ा हमारे सामने कुछ चंद दिनों के अंदर हमारे बीच में आने वाला है। अब वो हो सकता है कुछ अनाउंसमेंट हो या फिर कुछ बड़ी अपडेट हो, तो आप नीचे जा कर के चेक कर सकते हैं। पॉपअप में अभी भी वहाँ पे मेंशन किया गया है कि some good news coming in few days, या फिर वहाँ पे कुछ ऐसे लिखा गया, तो आप वहाँ पे भी चेक कर सकते हैं जा करके कि वहाँ पे किस तरीके से मिस्टर सीईओ ने या फिर कंपनी ने वहाँ पे मेंशन कर रखा है। तो ये हमारे लिए बहुत बेहतर चीज़ें हैं। हो सकता है कि आने वाले चंद दिनों के अंदर हमारा एक न्यू वेबिनार हो जहाँ पे मिस्टर सीईओ आए एंड मिस्टर सीईओ आने के बाद में हमें good news and good news and good news हमें बताएं कि भाई एक्चुअल में यहाँ पे हमने ये किया है। एंड आज की डेट में मैं फाउंडिंग मेंबर से या फिर onpassive से ओ कनेक्ट का मैं फीडबैक ले रहा हूँ, तो वहाँ पे उनके एक्चुअल में ये भी बहुत बड़ी बात है कि उनका जो एक्सपीरियंस है वो अब यहाँ पे यहाँ पे onpassive में एक्चुअल में अगर बोला जाए तो उन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें सीख ली हैं। तो वो बोल रहे हैं कि यस, ये O connect better than all the video conferencing tool, मतलब जितने भी अभी भी मार्केट में अवेलेबल हैं, तो मैं सभी लोगों से जो मैं, जो मैंने रिव्यू लिया है तकरीबन पंद्रह से बीस लोगों से, तो उनके यही यही आए हैं कि भाई एक्चुअल में ये तो बहुत अपर लेवल हो गया भाई, बहुत ज़्यादा हो गया। मतलब अब लोग यही मान नहीं रहे कि एक्चुअल में क्या ये क्या ओ कनेक्ट दे दिया, हमें ट्रैफिक कब देंगे। तो इस तरह की बातें अभी हो रही हैं। ऐसी मैं समझ भी सकता हूँ कि एक्चुअल में हम सभी लोग फाउंडिंग मेंबर्स हाँ ट्रैफिक का इंतज़ार कर रहे हैं, कुछ लोग विड्रॉल्स का इंतज़ार कर रहे होंगे, कुछ लोग अलग-अलग लेवल से कुछ-कुछ अपनी अपनी जो प्लानिंग्स हैं उनके हिसाब से वो इंतज़ार कर रहे हैं। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि आज की डेट में कंपनी के सीईओ ने जिस तरीके से ओ कनेक्ट को मार्केट में लाए हैं, उस तरीके से धीरे-धीरे हम सब लोग जानते हैं कि कई बार होता है कि मिस्टर सीईओ बताए जाते हैं कि हम ये ये चीज़ें इतने तारीख तक या इतने दिनों में कर देंगे, तो फिर क्या होता है कि वो चीज़ें नहीं हो पाती हैं। रीज़न क्या होता है कि मैं IT sector में हूँ और IT sector में चीज़ें, कोई भी सेक्टर हो, ऐसी नहीं है कि IT sector की बात हो या फिर डिजिटल कंपनी की बात हो, तो कोई भी सेक्टर हो, चीज़ें ऊपर नीचे होती रहती हैं। और ज़्यादातर मैंने onpassive में देखा है या फिर IT sector की कंपनियों में देखा है, जो टेक्नोलॉजी कंपनियां हैं, वहाँ पे कोई भी एक टाइम लिमिट नहीं होती कि भाई हम इतना काम इतने टाइम में कर देंगे, क्योंकि जब हम कोई भी चीज़ पे काम करते हैं तो वो बहुत बड़ी चीज़ ये होती है हमारे सामने कि उसमें ग्लिचेस एंड बग्स आना, ये कोडिंग में काफ़ी ज़्यादा हम लोगों को देखने को मिलता है। तो टेक टीम को हमें सैल्यूट करना होगा, क्योंकि जैसा मिस्टर सीईओ ने बताया कि भाई हम कहीं ना कहीं कुछ दिनों के अंदर या कुछ हफ्तों के अंदर न्यू ओ कनेक्ट लाएंगे। बस अब की बारी है हमारे कुछ बहुत बड़ा आने की, तो हम सभी लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि भाई ट्रैफिक आए हमें एक्चुअल में। और हम सब लोग जानते हैं कि ट्वेंटी फर्स्ट हमारी लास्ट डेट है।
ट्वेंटी फर्स्ट के बाद में एक्सटेंड होगा या नहीं होगा हम नहीं जानते हैं, लेकिन न्यू ओ कनेक्ट आया है तो लोग यही सोच रहे हैं कि एक्चुअल में कि अब शायद ना होगा, क्योंकि अब यहाँ पे मिस्टर सीईओ अगर यहाँ पे आते हैं एंड देन वो कोई वेबिनार में आते हैं या फिर न्यू पॉपअप के थ्रू वो हम सब लोगों की चीज़ों को इन्फॉर्म करते हैं, तो डेफिनेटली हमारे लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ होगी, क्योंकि ट्वेंटी फर्स्ट हमारा लास्ट एक्सटेंड है। और एक्चुअल में देखा जाए तो ट्वेंटी फर्स्ट से पहले, यानी कि अगर हम ओ कनेक्ट को देख रहे हैं, क्योंकि इसमें न्यू पैकेजेस ऐड होकर के आने हैं। अब जब न्यू पैकेज ऐड होकर के आएंगे तो मिस्टर सीईओ क्या करेंगे, तो हम सब लोगों को जो पुराना पैकेज हम लोग बाय किए हुए हैं, तो पुराने पैकेज का पूरा हिसाब किताब यानी कि ट्रैफिक एंड ऑल थिंग सब कुछ क्लियर करना होगा। ये सब तो हम लोग जानते ही हैं। और जब हम न्यू बाई दी हम मान के चलते हैं कि चंद दिनों के अंदर हमारा ट्रैफिक वगैरह आ गया और ये न्यू ओ कनेक्ट का हमारा नया पैकेज आ गया, तो हम बाई किससे करेंगे? हम क्या जेब से बाई करेंगे? नहीं करेंगे ना। हम एक्चुअल में हमारा जो आया हुआ ट्रैफिक है हम उससे ही बाई करेंगे। तो इसीलिए हमें टेंशन फ्री रहने की जरूरत है। जिस तरीके से हमारा ओ कनेक्ट आया है उस तरीके से ट्रैफिक, ओ वेरीफाई एंड सब चीज़ें आएंगी। तो thank you so much, bye bye.